Hello and welcome back to my channel, VBD नसुरी So friends, आज हम चावल का बहुती टेस्टी और हेल्दी नाश्ता बनाने जा रहे हैं कई बार घर के लोग, एक ही तरह के नाश्ते से बोर हो जाते हैं तो अगर आप भी बनाना चाहते हैं कुछ अलग डिफरेंट और बहुत ही जादा टेस्टी और हेल्दी तो ये रेस्पी आपके लिए बिलकुल पर्फेक्ट है इसलिए वीडियो का आगरी तक जरूर देखिए वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजे शेयर कीजे साथ ही चैन आप कोई भी ब्रेंड के चावल यहां पर यूज कर सकते हैं और अगर आप चाहें तो चावल को ओवरनाइट भिगो कर भी रख सकते हैं तो अब हमें करना है चावल को ग्राइंड और प्यूरी बनाकर तैयार कर लेना है तो प्यूरी बनाने के लिए हम यहां पर यूज कर कर लेंगे दही आपका अगर जादा गाड़ा है तो आप इसमें थोड़ा सा पानी भी एड़ कर सकते हैं क्योंकि यहां पर दही जो मैंने इसमें डाला है वो घर पे जमाया हुआ दही है और बहुत जादा गाड़ा नहीं है इसलिए मैंने इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं तो आप देख सकते हैं बिल्कुल इस तरह की प्यूरी आपको बना कर तैयार कर लेनी है तो ये मैंने ट्रांसफर कर दी है एक दूसरे बर्तन में और यहाँ पर जो बाकी के बचे हुए चावल है वो हम मिक्सिंग जार में डाल देंगे बाकी का बचा हुआ दही भी हम इसमें डाल देंगे और इनको अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे चावल को और दही को आपको एक मिनिट तक अच्छे से ग्राइंड करना है जिससे कि इसमें चावल के कोई भी दाने ना रहें बाकी के बचे हुए चावल की प्यूरी भी हमने बना ली है वो भी हम इसमें आड़ क कट कर लिया है तो सभी इंग्रीडियंट्स को आपको बिलकुल एकदम बारी कट करना है तो यहाँ पर हरा धनिया हरी मिर्च और एक चोटा तुकड़ा द्रक का हम मिक्सिंग जार में अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे और वो पेस्ट भी हम इसी में डाल देंगे आप चाहे हैं जैसे कि शिमला मिर्च हो गई गाजर हो गई तो वह भी आप कर सकते हैं मैंने इसमें इतनी ही सब्जियां की हुई है तो यहाँ पर आप हम इसमें डालेंगे सबसे में इंग्रीडियंट्स जो की है नमक तो नमक आप इसमें डाल दीजिए स्वाद अनुसार और इसे ब खाने में यूज करते हैं वो आप इसमें डाल कर सकते हैं थोड़ा सा पानी मैं इनों के उपर डाल दूंगी डाइल्यूट करने के लिए इसे हम अच्छे से मिला देंगे तो चावल का यह नाश्ता बनाने के लिए एक छोटा सा पैन मैंने गैस पर चड़ा दिया है उसमें चमच से दो चमच मैंने इसमें बैटर डाल दिया है गैस की फ्लेम को मैंने एकदम स्लो पर ही रखा है तो इसे आप पकने के लिए छोड़ दीजिए स्लो फ्लेम पर आप चाहें तो इसे नॉन इस्टिक पैन में या तवे पर भी बना सकते हैं क्योंकि इसमें शेप एकदम स्लो फ्लेम पर ही आपको इने सेखना हैं जिससे की अंदर से बिल्कुल भी कच्चे ना रहें और बहुत ही जाधा टेस्टी ये बनकर तैयार हो तो आप देख सकते हैं अलट पलट करके हमने इसे अच्छे से शेक लिया है अच्छे से फ्राय कर लिया है तो इसे आप निका नाद भी बना सकते हैं तो आप थोड़ा सा तेल इसमें इस तरह से डाल दीजिए जैसे ही तेल हलका सा गर्म हो जाता है राई की कुछ दाने आप इसमें डाल दीजिए नाश्टी का जो बैटर है जैसे हमने पहले डाला था दो छोटी चमच वैसे ही आपको इसमें डालना ह जैसे ही जो लेECT है उपर की ड्राय होने लगती है आप इसे पलट दीजीए और अलट-बट कर के आप इन्हे दोनों साइड से अच्छे सेिप्रई कर लीजीए अच्छे से सालोल फ्लेम पर इने से एक लीजिए जिससे कि अंदर से अच्छे से पक जाए और खाने में बहुत क्र composersarm आप सर्व करें आस दोसतों तो मेंद करते हैं आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा होका अपने दोस्तों के साथी हमारे चैनल को सब्समें कर लें क्योंकि हम इसी तरह की यूनिक रेसिपी हमेशा लाते रहते हैं तो जल्दी ही हाजिर होते हैं एक नए वीडियो के साथ तब तक के लिए आप खुश रहें मुस्कुराते रहें धन्यवाद